का हो कैसन बा नीक बा नू। So hey everyone, this is your host and mentor Prem Pandey. केम छो मेरे यार, आई होप मस्त और मजे में होगे एंड क्लास 10th की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। भाई इसी प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए ना हम आपके लिए फ्री इंटरैक्टिव नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं क्लास 10th के लिए। हमने पिछले वीडियो में आपके इंग्लिश के ग्रामर एंड राइटिंग सेक्शन में जितने भी टॉपिक्स आपके इस बार के, यानी जो 27 अप्रैल से आपका टर्म 2 स्टार्ट हो रहा है क्लास 10th का, उस एग्जाम में जितने भी टॉपिक्स आने थे ना ग्रामर एंड राइटिंग सेक्शन से, उन सभी के फ्री नोट्स आपको प्रोवाइड कर रखे हैं। ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर एक वीडियो आ रही होगी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, आपको दो लिंक मिलेगी और इन दोनों ही लिंक में जाकर आप PDF फाइल्स को एक्सेस कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, इवन अपने फोन में सेव कर सकते हो और प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो अगर आप फोन नहीं छूना चाहते तो। आज के इस वीडियो की बात करेंगे, आज हम इंग्लिश के लिटरेचर सेक्शन के सभी चैप्टर्स के फ्री नोट्स आपको प्रोवाइड करेंगे। ये नोट्स आपके एकदम कलरफुल और एकदम मजेदार नोट्स है भाई, पढ़ के ना एकदम सारी चीजें आपको स्मरण हो जाएंगी, याद हो जाएंगी। ठीक है, चलो मैं आपको दिखाता हूं आप कैसे एक्सेस करोगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दो लिंक मिलेगी, किसी भी लिंक पर क्लिक कर दो। जैसे आप फॉर एग्जांपल मेरे गूगल ड्राइव वाले लिंक को ओपन करते हो ना, तो जैसे ही लिंक ओपन करोगे तो आपको ऐसा दो ऑप्शन आ जाएगा, एक तो द फर्स्ट फ्लाइट बुक का फोल्डर है और दूसरा Supplementary का फोल्डर है। फॉर एग्जाम्पल हमें फर्स्ट फ्लाइट पढ़ना है, ठीक है, तो हमने फर्स्ट फ्लाइट पर क्लिक करा, यहां भी दो अलग-अलग फोल्डर है, आपको प्रोस के चैप्टर्स पढ़ने हैं या पोएट्री के, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपको पोएट्री के चैप्टर पढ़ने हैं तो पोएट्री पर क्लिक करो, यहां आपके टर्म 1 एंड टर्म 2 के दो अलग-अलग फोल्डर्स मिलेंगे। हमें टर्म 2 का पढ़ना है तो हम टर्म 2 पर क्लिक करेंगे एंड टर्म 2 में जितने भी चैप्टर्स आ रहे हैं इस बार के एग्जाम में उन सभी के नोट्स आपको दिख जाएंगे। चलो मैं एक नोट आपको ओपन करके दिखाता हूं। जैसे अमांडा चैप्टर आ रहा है इस बार, ठीक है, तो अमांडा जैसे ही आप ओपन करते हो ना, आप देख सकते हो कि इसमें स्टैंजा का पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है, पूरे सभी स्टैंजास के एक्सप्लेनेशन दिए हैं और लास्ट में कंक्लूजन दिया है इस पूरे चैप्टर का। आपके इस बार के एग्जाम के अगर सैंपल पेपर को आपने देखा होगा तो लिटरेचर में केवल दो तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, जो एक 30-40 वर्ड्स में आप आंसर करोगे और दूसरा 120 वर्ड्स में आंसर करोगे। इन क्वेश्चन को जब मैंने एनालाइज करा ना, तो इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आप चैप्टर्स के लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को पढ़कर दे सकते हो। अभी भाई आ, कम टाइम है, आप एक्सप्लेनेशन तो पढ़ नहीं पाओगे, ना बुक्स पढ़ पाओगे, ना ही वीडियोस देख पाओगे, तो इन नोट्स से आप जरूर पढ़ सकते हो और टाइम भी बचेगा, ठीक है। तो डाउनलोड कर सकते हो भाई, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ दिया हुआ है, जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे मैंने पोइट्री का नोट्स दिखा दिया आपको, ऐसे ही बैक आकर आप प्रोज में भी कोई चैप्टर देखना चाहते हो, जैसे टर्म 2 के प्रोज में एक चैप्टर आ रहा है, कोई भी चैप्टर आप ले लो, ठीक है। जैसे यही एक चैप्टर मैंने ओपन कर दिया है, आप इसमें देख रहे हो केवल समरी दी है। प्रोज में जिसमें बड़े-बड़े चैप्टर्स हैं उसमें केवल टॉपिक वाइज समरी दी है आपको, ताकि आपका ज्यादा टाइम वेस्ट ना हो। और ये समरी केवल कहने को समरी है, चैप्टर के हर एक इंपॉर्टेंट वर्ड और लाइंस को इसमें कवर करा गया है, तो भाई कुछ छूटेगा नहीं आपका। तो पूरे इंग्लिश का नोट्स हमने आपको दे रखा है। नेक्स्ट साइंस के केमिस्ट्री, बायोलॉजी और फिजिक्स के नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके लिए बस आपको करना क्या है, कुछ भी नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, ताकि जैसे ही हमारी कोई अपडेट आए आपको तुरंत मिल जाया करे। भाई जिनको जिनको पेड चीजें नहीं लेनी है और फ्री में सारा कंटेंट लेना है ना, उनको हमारा चैनल शेयर करो, क्योंकि अभी भी कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो पेड चीजें नहीं ले पाते हैं। तो मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का। जय हिंद।